नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों। Bigg Boss 18 के घर के अंदर अपकमिंग एपिसोड में, यानी कि Weekend Ka Vaar के एपिसोड में, रविवार का Weekend Ka Vaar और उसमें एक टास्क होने वाला है पास्ट और फ्यूचर के बीच में टाइम का तांडव जो है देखने को मिलेगा, जहां पर सलमान खान एक स्पेशल सेगमेंट के थ्रू Vivian Dsena को एक तरफ रखेंगे तो वहीं रजत दलाल को एक तरफ रखेंगे, जहां पर Vivian Dsena रजत दलाल पर भारी पड़ते हुए नजर आएंगे। रजत के खिलाफ जंग सबसे बड़ी जीत हासिल करेंगे Vivian Dsena। कैसे और किस तरह से, यही बात आप सभी दर्शकों को बताएंगे दोस्तों हम आज के खास रिपोर्ट में। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel Quick TV News को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सबसे पहले Quick Tv News को आप सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन के घंटे को आपने नहीं दबाया है दोस्तों, तो बेल आइकन के घंटे को आप ज़रूर दबा लें। टाइम का तांडव नाम का एक टास्क करवाएंगे सलमान खान, जहां पर पास्ट और फ्यूचर के बीच में जो है लड़ाई होगी। पास्ट को रिप्रेजेंट करने वाले हैं Vivian Dsena, वहीं फ्यूचर को रिप्रेजेंट करने वाले हैं कोई और नहीं बल्कि रजत दलाल। और सलमान खान एक कंडीशन देंगे, सलमान खान कहेंगे कि आप दोनों को एक दूसरे से लीडरशिप की क्वालिटीज़ में आप दोनों को आ, मतलब पॉइंट्स बताने होंगे कि वो दूसरों से बेटर क्यों है, किस लिए है। इसके बाद सबसे पहले आते हैं यहाँ Vivian Dsena, और Vivian Dsena अपनी बातों को आगे रखते हुए नजर आते हैं और कहते हैं कि जिसके पास एक्सपीरियंस होगा, जिसके पास नॉलेज होगा, तभी वो लीडरशिप की क्वालिटीज़ अच्छी तरह से रख पाएगा। और मेरे अंदर वो दोनों क्वालिटीज़ है और मुझे नहीं लगता कि रजत दलाल के अंदर वो सारी की सारी क्वालिटीज़ हैं। मैं नॉलेजेबल भी हूँ और साथ ही साथ मैं एज में भी इनसे काफ़ी बड़ा हूँ, ये बात कहते हुए नजर आएंगे। ऐसे में रजत दलाल बोलने वाले हैं कि मैं नॉलेज के बारे में तो मैं कुछ नहीं कहता, लेकिन हाँ मैं यहाँ एक्सपीरियंस की मैं बात करूँगा और एज की रहा सवाल बात, तो एज जो है मैं वहाँ से निकल कर सीधे अपने माँ बाप के पास जाऊँगा और माँ बाप से मैं पूछूंगा कि आखिर मैं मुझे इतना लेट तुमने पैदा क्यों किया। ये बात जो है वो बोलता हुआ नजर आएगा। इसके बाद सलमान खान दोनों में से किसी एक को विजेता घोषित करने वाले होंगे और वो विजेता किसे घोषित करने वाले हैं दोस्तों, तो बताना चाहते हैं Vivian Dsena, यानी कि पास्ट के जो टाइम है उसे जीत हासिल करने वाले हैं। इसका मतलब Vivian Dsena अपने पॉइंट पर अच्छी तरह से बातें रखेंगे और वो अच्छी तरह से बातों को रखने के साथ-साथ यहाँ पर हर एक चीज़ को जो है वो क्लियर करते हुए नजर आएंगे। वाकई में लीडरशिप क्वालिटी तो है Vivian Dsena के अंदर, ये बात तो पूरी तरह से साबित हो गया, क्योंकि जिस तरह से उन मुद्दे पर बातें रखी Vivian Dsena ने वो कमाल का था दोस्तों। सो कितने ज़्यादा आप हैं एक्साइटेड इन सभी चीज़ों को देखने के लिए, कमेंट के थ्रू आप हमें ये बात ज़रूर बताएं। तब तक के लिए बने रहे हमारे यूट्यूब चैनल के साथ। Quick Tv News की रिपोर्ट। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन के घंटे को नहीं दबाए तो दबा लें आप।